जय हिंद दोस्तों, आपको बिल्कुल यकीन करना मुश्किल हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि आप सभी को पता है कि पूरे इंडिया पर इस टाइम दोस्तों बहुत झमाझम करके बारिश हो रहा है। और इस बारिश के कारण दोस्तों हमने जो अपनी होम पेज पर अपने व्हाट्सएप नंबर को आपके लिए डाला है कि अगर आपके घर पर कोई भी प्रॉब्लम है दीवारों में तो सबसे पहले उसका पिक हमें भेजिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर, फिर उसका सही सॉल्यूशन आपको दिया जाएगा। तो यकीन मानिए दोस्त, एक पंद्रह दिनों से कम से कम पंद्रह सौ ऐसे ही पिक आया है हमारी व्हाट्सएप पर दोस्त, क्योंकि बारिश के कारण लोगों का जो इंटीरियर दीवार है वो गीला हो जा रहा है दोस्तों। अगर कोई लोग दोस्तों सिर्फ पेंट प्लास्टर करके रखा है बाहरी दीवारों पर, उसका भी अंदर पर ऐसे गीला हो रहा है बारिश आते ही। और किसी किसी लोगों का ये भी है कि भैया बाहरी दीवारों का पेंट भी कर दिया है, लेकिन इंटीरियर पर फिर भी गीला हो रहा है बारिश के कारण। दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है भाई, इसको आप हल्के में बिल्कुल भी नहीं ले सकते। इसका साइड इफेक्ट एक दो साल बाद आपको दिखाई देगा, जब आपका जो घर है उसका पेंट को कैंसर की तरह अंदर ही अंदर खा जाएगा। इसके ऊपर दोस्तों पिछले एक महीना से हमने तीन वीडियो डाल दिया है, फिर भी दोस्तों लोगों का बार बार करके यही पिक आ रहा है कि भैया इसका कोई सॉल्यूशन हमें बताइए। तो दोस्त मैं आपको सीधे बता दूं कि अगर ध्यान से सुनना इस बात को, क्योंकि ये प्रॉब्लम अगर बड़ा है तो आपको बारीकी से सुनना भी है दोस्तों। एक भी स्टेप आप फॉलो नहीं करेंगे तो इसमें क्रिएट होगा प्रॉब्लम दोस्तों। सपोज आपने नया प्लास्टर किया है, पेंट करना आपका बाकी है, इंटीरियर और एक्सटीरियर में दोनों ही जगह पर पेंट करना बाकी है, ठीक है। और आपको दिखाई दे रहा है कि हमारी दीवार हो रहा है भैया गीला, अब हमें क्या करना है नया प्लास्टर की केस में। तो दोस्त मैं आपको बता दूं कि अगर आपका पेंट नहीं हुआ है, नया नया प्लास्टर है, तो सबसे पहले जो आपका एक्सटीरियर दीवार है उसको दोस्तों आपको टारगेट करके एक अच्छा वाटर प्रूफिंग करना है, क्योंकि बाहर में अगर वाटर प्रूफिंग हो जाएगा तो जाहिर सी बात है अंदर पर वो रुक जाएगा दोस्तों। और सपोज मान लीजिए आपने बाहरी दीवारों पर कुछ भी नहीं किया है वाटर प्रूफिंग, तो उसका और भी ज़्यादा जटिल हो जाता है दोस्तों, ठीक है, क्योंकि इंटीरियर में बाहर से पानी आते ही बार बार करके गीला हो जाता है। इसलिए सबसे पहले जिस सपोज ये आपका रूम है, एक रूम पर चार वाल्स होता है, तो जाहिर सी बात है दोस्तों एक ही वाल्स पर आपका दीवार गीला होता है, ठीक है, आपने एक ही वाल पर गीला होता है, तो आपको करना क्या है, जो आपका एक्सटीरियर दीवार है एक्सटीरियर दीवार पर सबसे पहले दोस्तों आपको करना है दोस्तों वाटर प्रूफिंग। अब सभी कंपनी का पास अलग अलग वाटर प्रूफिंग केमिकल है दोस्तों। अगर आप लोग एशियन पेंट का वाटर प्रूफिंग करेंगे, ठीक है, तो आप लोग एशियन पेंट का स्मार्ट केयर डैम प्रूफ भी कर सकता है, या फिर स्मार्ट केयर डैम प्रूफ जो अल्ट्रा है दोस्तों, अल्ट्रा को भी आप लोग कर सकता है। भाई साहब 12 साल आपको वारंटी मिलेगा अल्ट्रा में, ठीक है। ये आपका पेंट नहीं हुआ है, इसका सॉल्यूशन है दोस्तों। और जिस लोगों का पेंट हो चुका है उसका क्या सॉल्यूशन है वो भी बताएंगे, ठीक है। तो आपको करना क्या है, जो आपका एक्सटीरियर दीवार है उस पर करना है आपको अल्ट्रा डैम प्रूफ अल्ट्रा दोस्तों, एशियन पेंट का। आप करने का तरीका भी थोड़ा जान लीजिए दोस्तों। डैम प्रूफ अल्ट्रा जो है आपको करना क्या है, जो आपका एक्सटीरियर दीवारों है सबसे पहले ना आपको पुट्टी करना है ना आपको प्राइमर करना है। प्लास्टर की दीवारों पर सबसे पहले तीन कोट आपको अल्ट्रा करना है दोस्तों, Asian paint damp proof ultra. अब आप में कहेंगे कि भैया तीन कोट अगर हमें करना है तो उसका भी तरीका बता दो, और वाटर डाइल्यूशन करने का कितनी मात्रा में पानी मिक्स करके हमें अप्लाई करना है वो भी दोस्तों ध्यान देने वाली बात है। अगर इसी जगह का आप लोग गलत उपयोग कर देंगे तो आपका प्रॉब्लम बिल्कुल भी सटीक नहीं होगा। तो सबसे पहले आप जान लीजिए कि तीन कोट करना है, पहला कोट, डबल कोट और ट्रिपल कोट दोस्तों। पहला कोट क्या करना है, जो मान लीजिए आपने एक 10 लीटर का क्वांटिटी लेके आया है डैम प्रूफ अल्ट्रा का, 6000 में आपको 20 लीटर आराम से भैया मिल जाएगा। ध्यान से सुनना, हो सके तो किसी किसी डीलर थोड़ा ज़्यादा ही ले लेगा, कोई दिक्कत नहीं। 20 लीटर डैम प्रूफ आप लेके आया है, ठीक है। आप क्या करना, सबसे पहले उसी डैम प्रूफ को आपको प्राइमिंग कोट करना है, प्राइमर जैसा पानी से पतला करना है। कितना, एक लीटर डैम प्रूफ अल्ट्रा में आपको 30 परसेंट पानी मिलाना है, यानी कि एक लीटर में 300 ml पानी मिलाना है। इसी चीज को आप याद रखना दोस्तों, ठीक है। फर्स्ट कोट में, पहला कोट में ही हमें पानी मिक्स करना है, और आगे और हमें डबल कोट करना है, और उसी डबल कोट में हमें एक बूंद भी पानी नहीं मिक्स करना है। पहला कोट हमने 30 परसेंट पानी मिक्स करके ऐसे वर्टिकल मोड पर कर दिया। करने के बाद इसे चार घंटा तो सुखाना ही है, ठीक है। अब आपका पेंटर जल्दबाजी भी कर देगा कि भैया चलो कोई दिक्कत नहीं, आधा घंटा हुआ है, पेल दो डबल कोट। भैया अपना आंख को खुला रखना, क्योंकि आपने 12 साल के लिए वो वाटर प्रूफिंग कर रहा है भाई।
पेंटर की बातों पर मत आना कि हमने ऐसा ही कर देता है, कोई भी दिक्कत नहीं। पाँच छः घंटा सुखाइए, सुखाने के बाद क्या करना, सेकेंड कोट को अप्लाई करना अल्ट्रा को, उस पर एक बूंद भी पानी नहीं। पहला कोट हमने वर्टिकल किया था, सेकेंड कोट हॉरिजॉन्टल करेंगे और थर्ड कोट फिर वर्टिकल मोड पर करेंगे। ये एक्सटीरियर दीवारों का प्रॉब्लम, ठीक है। फिर इसको करने के बाद आप चाहे तो डायरेक्ट पेंट कर सकता है दोस्तों, क्योंकि जो डैम प्रूफ है वो प्राइमर की की तरह काम करेगा। इसमें आपको फिर टॉप पर प्राइमर करने का जरूरत नहीं है, जाके डायरेक्ट किसी एक मिड रेंज का पेंट भी कर सकते हैं दोस्तों, जैसे कि डस्ट प्रूफ हो गया या फिर वाटर प्रूफिंग पेंट करेंगे तो और भी ज़्यादा बेटर है। तो इसको करने से आपका इंटीरियर का प्रॉब्लम चला जाएगा, आपको इंटीरियर में डैम प्रूफ करने का ज़रूरत नहीं है। जो एशियन पेंट का जो डैम सीट वॉल प्राइमर है उसको ही करने से काम बन जाएगा। अब आप मान लीजिए कि हमारा बाहरी दीवार प्लास्टर हो चुका है, पेंट भी हो चुका है, लेकिन इंटीरियर का पेंट हमारा खराब हो रहा है, तो आपको उस केस पर करना क्या है, अगर आपका पुट्टी है, पुट्टी खराब हो रहा है तो पुट्टी को स्क्रैच स्क्रैप करके दोस्तों पुट्टी को जितना भी हो सके उखड़ के फेंकिए, प्लास्टर को निकाल दीजिए। और अगर पुट्टी नहीं किया है तो तार ब्रश से जो पेंट आपने करा है उसको रगड़ रगड़ के घिसाई करके फेंक दीजिए। फिर प्लास्टर की दीवारों पर इंटीरियर में जो एशियन पेंट का डैम ब्लॉक एक्सट्रीम है दोस्तों, एक्सट्रीम को करना है, वो डबल कोट करना है आपको, इस पर एक बूंद भी पानी नहीं मिक्स करना है भाई। 20 स्क्वायर फीट कवरेज एरिया देगा आपको, ध्यान रखना। एशियन पेंट का damp block extreme double coat करना है, एक बूंद भी पानी नहीं मिक्स करना है। 20-22 स्क्वायर फीट डबल कोट में आपको कवरेज देगा। लेकिन इसको करने के बाद आप पुट्टी करो फिर पेंट करो, ये प्री, प्री पुट्टी दोस्तों केमिकल है। और आपकी अगर हैसियत नहीं है कि भैया हमें पुट्टी का पैसा नहीं है, तो डैम ब्लॉक एक्सट्रीम को करने के बाद दो कोट कर दीजिए प्राइमर, करने के बाद पेंट कर दीजिए दोस्तों, ये प्रॉब्लम आपका खत्म हो जाएगा। फिर भी अगर आपकी कोई डाउट है तो हमें कमेंट करें, पर्सनली कोई प्रॉब्लम है तो व्हाट्सएप पर जाके कमेंट करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।